उठ जाते होंगे, कौन-कौन उठता है पांच बजे, आप तो सभी समझधा रहे हैं, आप तो उठेंगी पांच बजे, चार बजे, लेकिन बालकों के, जो जो बालक बैठे, कौन-कौन उठता है चार पांच बजे, ये भाई लोग बैठे, इन मेंसे कोई उठता है, आप उ जाता है आप साथ बजे उठें आप सूरुदय के बाद उठें बाद में उठें ठीक है एक उठने का विश्य आपकी अपनी दिन्चरिया है लेकिन ब्रह्म महूर्थ में उठने वाला व्यक्ति और उस समय उसकी निद्रा खुल जाए तो कहा जाता है कि ब्रह्म महूर्थ एक एक ऐसा समय है जिस समय सारे के सारे भगवत भक्त संत जन और जितने भी द्रश अद्रश्य शक्तियां होती है उस समय चेतनता में आती है उस समय किया हुआ भगवत भजन किये हुए अच्छे कार किये हुए सोचे अच्छे वन की विचार वो तुरं सफल होते हैं फलिभू और ब्रहुम उर्थ में उठकर भगवत कारियों में अच्छे सतकारियों में विचार करता है, मनन करता है, भगवत नाम लेता है, उसके जीवन में कभी व्याद ही नहीं आ सकती, लेकिन जो मारा रूठेंगी नौनो दददस बज़े क्या होगा? सूरी भगवान जो प्रकाश के देवता है न वो नवचेतना देने के लिए प्रथम वेला में उपस्तित होते हैं और हम खाट पर पड़े रहते हैं, बैट पर चदर टांग करके, ठाकुर्ज भी कहते हैं वाव याद, सोते रहो तुम, और दिन के बारे बज़े उठेंगे त लेकिन आपको एक उमंग नहीं होगी, एक उच्छाव नहीं होगा जीवन में, इसलिए ब्रहुम महूर्थ कोई साधरन नहीं है, इसी में संत रिशी जागते हैं, इसी में भगवत भक्त जागते हैं, इसी में अच्छे दान पुने सत कर्म किये जाते हैं, जो कहते ब्रहु मुर्थ में उठकर भगवत भजन करता है बालक पढ़ते हैं ब्रह्म मुर्थ के अंदर वो विद्या को प्राप्त कर लेते हैं इसलिए तीन बजे से चार बजे के बीच में पांच बजे के बीच में अवश्य बालकों को अध्यन करना चाहिए ये समय होता है जिस समय आपको बुद्धी कब विकास मिलता है प्रकाश मिलता इश्मती बढ़ती है और उस समय अगर आप सो रहे होंगे न तो ज़्यादा दिन ने बुद्धू बिन जाओगे महराज यही समय है कि इस समय अगर आप पढ़ेंगे अध्यन करेंगे भगवत भजन करेंगे तो जो आप अपने मन में किसी भी प्रकार का भाव बना कर रखें वो तुरंद उसमें सफल हो जाएंगे इस दुनिया में कोई भी कारिय असफल नहीं हो सकता लेकिन आपका किया हुआ नियम याद रखे भगवान को नियम बड़ा प्रिय है कभी कभी क्या होता है पूर में हम जब बालक थे तो नियम नहीं थे हमारे अब हमारे नियम हो गए तो बहुत सारी चीज़ें देखने ही पड़ती है तो कई-कई बार लोग रूड जाते हैं उनको लगता है कि पहले तो ऐसे ही कभी भी आसक आ जाते थे कभी भी कमरे में आ जाते थे तो उनको ऐसी मिल जाते थे लेकिन अब क्या है अब थोड़ा से नियम होने की वज़र से थोड़ा समय मिलते हैं अगर उसको छोड़ देंगे तो फिर हमारे पास क्या रहेगा तो इस बात को आप भी जहां हम भगवत नाम का बोलते हैं अगर उसका थोड़ा भी अनुशर नहीं करेंगे तो फिर क्रपा प्राप्त नहीं होगी ठाकुरजी की माना की कथा कहना भी भगवत भजन ही है लेकिन कहते हैं कथा कहना भगवत भजन है लेकिन अगर आपने नाम जाप आ दी अपने गुरू रिड़का भी कुछ नहीं किया ना जो आपको जाप मिला है जो आपको गुरू ने एक नाम दान दिया उसका कुछ नहीं किया तो फिर आप गुरू पे बोज बन जाते हैं इसलिए इस बात के लिए आप बिल्कुल बुरा मत मानीगा जतना इशने पूर्व में था उससे जादा इशने आज भी रिदे में बहुत है